आज हम जो है financial statement के अंदर जो है जो सवाल का जो बाकी हिस्सा रह गया था balance sheet का, वो हम हल करेंगे। उसी सवाल को लेकर हम आगे बढ़ते हैं और ये इसका दूसरा हिस्सा है financial statement का। तो balance sheet आज हम बनाएंगे और balance sheet के अंदर क्या क्या डालना होता है। एक तो ये कि फिक्स असेट्स की जितनी भी आइटम होते हैं वो डालने पड़ते हैं, करंट असेट्स डालना पड़ता है, कैपिटल और करंट liabilities डालनी पड़ती है। ठीक है, मैं आपको अच्छी तरह समझा देता हूँ। तो सबसे पहले जो है हम असेट से लेते हैं, चूँकि मैंने अलग अलग दो सफ़ों पे किया था कि सफाई से और अच्छे तरीके से हो सके, तो अगले सफ़े में मैंने इक्विटीज़ दिए। तो पहले जो हम असेट्स करते हैं, तो असेट्स के अंदर जो है सबसे पहले फिक्स असेट्स आता है। तो फिक्स असेट्स में देखें आप क्या करेंगे कि सवाल के अंदर से जो आइटम्स जो फिक्स असेट्स की हैं वो ढूंढ लें। तो फिक्स असेट्स जो है इसमें सबसे पहले ऑफिस इक्विपमेंट आता है कि फिक्स असेट्स है। तो देखें मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ, सवाल के अंदर वन लाख रुपए फिक्स ऑफिस इक्विपमेंट के लिखे हुए हैं, तो वो आप जो है असेट्स के अंदर वन लाख रुपए जो है वो डाल लोगे। इसके बाद आप लेस करोगे अलाउंस फॉर डिप्रिसिएशन। तो allowance for depreciation office equipment का देखें मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ, सवाल में है, तो वहाँ से आप ले लें और इसको जो माइनस कर देंगे। ठीक है, डिप्रिसिएशन के मुतालिक मैं आपको बता चुका हूँ कि ये वो हमारा खर्चा होता है कि जो सालाना जो है इसको हम माइनस करते हैं, तो वो इसको हम माइनस कर देंगे। तो ये माइनस करने के बाद हमारा जो ऑफिस इक्विपमेंट जो रह जाएगा वो सेवेंटी सिक्स थाउजेंड का रह जाएगा। ठीक है, और इसके बाद हम करंट असेट्स लेंगे। करंट असेट्स में जो है मर्चेंडाइज इन्वेंट्री है, तो सवाल में से हम मर्चेंडाइज इन्वेंट्री थर्टी थाउजेंड का ले लेंगे। ठीक है, इसमें इसके बाद दूसरा करंट असेट्स अकाउंट रिसीवेबल है। देखिए मैं हाईलाइट करके सवाल में बता रहा हूँ, इसको आप इसको आप लेंगे, लेकिन अकाउंट रिसीवेबल के अंदर से अकाउंट रिसीवेबल उसे कहते हैं जो पैसे आपको मिलने के होते हैं, और ये आपका असेट्स है ये भी। तो अकाउंट रिसीवेबल में से हमें जो है अलाउंस फॉर बेड डेब्ट्स के जो है वो दो हज़ार चार सौ रुपये नहीं मिलेंगे। इसकी वजह है कि अलाउंस फॉर बेड डेब्ट्स उसे कहते हैं कि जो पैसे मिलने के हों वो ना मिले या डूब जाए। ठीक है, तो इस ये जो पैसे हैं दो हज़ार चार सौ रुपये ये सवाल में लिखे हुए हैं, अगर नहीं लिखे हुए होंगे तो हम नहीं काटेंगे। तो यहाँ चूँकि सवाल के अंदर अलाउंस फॉर बेड डेब्ट्स है तो उसको आपको काटना है, और हमेशा याद रखें अलाउंस फॉर बेड डेब्ट्स जो है वो हमेशा जो है अकाउंट रिसीवेबल में से काटा जाता है। तो आप जो है इसको माइनस कर देंगे अकाउंट रिसीवेबल में से हमेशा जब भी आपको अलाउंस फॉर बेड डेब्ट्स नज़र आए। तो दो हज़ार चार सौ को जो हम चौबीस हज़ार में से जब हम माइनस करेंगे, यानी ट्वेंटी फोर थाउजेंड में से टू हंड्रेड फोर हंड्रेड को हम लेस कर देंगे या माइनस कर देंगे, तो हमारे पास जो रिमेनिंग बच जाएगा वो इक्कीस हज़ार छः सौ यानी दो हज़ार इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये यानी two thousand twenty one thousand six hundred हमारे पास रह जाएंगे। ठीक है, इसके बाद हमें अगली वैल्यू जो हमारी आती है वो है इनकम रिसीवेबल। अब ये इनकम रिसीवेबल जो है इसको क्या कहते हैं मैं आपको बता दूं। ये आपको प्रीपेड इंश्योरेंस है, इसको यहाँ पे इनकम रिसीवेबल इसलिए कहा गया है क्योंकि ये हमने जो इंश्योरेंस है अभी हमारा यूज़ नहीं हुआ, तो ये हमारा एक्सपेंस अभी हुआ नहीं है, इसलिए हमारे पास है, इसको हम इनकम के दायरे में शुमार करेंगे। तो इसको हम इनकम रिसीवेबल कहेंगे। तो इसको जो है आपको थ्री थाउजेंड में लिखना है। चूँकि हमारा अभी एक्सपेंस हुआ नहीं, हमारे पास ही है, एक तरह से यूज़ नहीं हुआ, तो ये हमारा असेट्स ही हुआ, तो इसलिए जो चीज़ यूज़ ना हो हमारा असेट्स होता है। ठीक है, चाहे हमने पहले से दे दी हो। तो इसको हम थ्री थ्री थाउजेंड लिख देंगे। तो अब आप आ जाए प्रीपेड एक्सपेंस पे। तो प्रीपेड एक्सपेंस कैसे कहते हैं कि वो एक्सपेंस जो हमने पहले से अदा कर दिया हो लेकिन यूज़ ना हुआ हो। तो इसकी जो मालियत है वो दो हज़ार चार सौ रुपये है। देखें मैं आपको हाईलाइट करके बता रहा हूँ, ये प्रीपेड एडवर्टाइजिंग लिखा हुआ है। तो ये जो एडवर्टाइजिंग का जो खर्चा है दो हज़ार चार सौ रुपये, ये हमने अभी पहले से अदा कर दिया है, इसका इस्तेमाल अभी हुआ नहीं है हमारा। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप जो है किसी बिल्डिंग में रहते हो, एक साल का किराया दे देते हो, छः महीने का वक्त गुजर जाता है, बाकी छः महीने का बाकी है, तो जो छः महीने का बाकी है ये आपका असेट्स है। जब तक कि वो महीने गुजर नहीं जाते वो आपका असेट्स रहेगा। जैसे ही वो महीने गुजर जाएंगे तो वो आपका जो असेट्स ख़त्म होता चला जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से ये प्रीपेड के भी आपने पहले से पे कर दिए दो हज़ार चार सौ रुपये के, जबकि वो प्रीपेड एडवर्टाइजिंग के लिए जो आपने दिए थे वो अभी यूज़ नहीं हुए, तो वो चूँकि असेट्स है इसलिए प्रीपेड एक्सपेंस जो है ये अभी चूँकि असेट्स है इसलिए इसको करंट असेट्स में दो हज़ार चार सौ रुपये लिखेंगे, ठीक है। ये मैंने यहाँ से लिया है कि प्रीपेड एडवर्टाइजिंग में से, ठीक है। इसको हम चूँकि ये खर्चों के खर्चों में शुमार होता है इसलिए इसको हमने करंट असेट्स में इसलिए लिखा है। मैंने अभी बताया आपको कि अभी यूज़ नहीं हुआ है, ठीक है। इसके बाद आप आ जाएँ कैश। कैश हमने टेन थाउजेंड लिया है। देखिए सवाल में से उतारा है टेन थाउजेंड, मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ, तो इसको भी आप उतार लेंगे। आपको पता है कि कैश जो है वो करंट असेट्स है। ये जो तमाम वैल्यूज़ हैं <clears throat> इन सबको आप जमा करोगे तीस हज़ार यानी thirty thousand, twenty one thousand six hundred, three thousand, two thousand four hundred and ten thousand, इन सबको जब जमा करोगे तो इसका जो टोटल आएगा वो सिक्सटी सेवन थाउजेंड आएगा, ठीक है। तो अब आप फिक्स असेस में जो है करंट असेस को जब ऐड कर लोगे तो टोटल जो आपके पास आ जाएगा वो वो टोटल असेट जो होगा वो आपका one lakh forty three thousand होगा। तो ये जो है हमारा कहलाएगा टोटल असेट्स, ठीक है। इससे पहले जो सिक्सटी सेवन थाउजेंड आया ये करंट टोटल करंट असेट्स था, इसमें हमने ये फिक्स असेट्स को और करंट असेट्स को जब हमने जमा किया तो हमारे पास जो आंसर आया वो टोटल करंट असेट्स था, यानी कि टोटल जो असेट्स तो हमारा हुआ वो हुआ one lakh forty three thousand. अब आप इक्विटीज़ पे आ जाए, इक्विटीज़ में क्या क्या होता है, कैपिटल होता है, ड्राइंग होता है, करंट liabilities होती है, ठीक है। तो सबसे पहले आप कैपिटल की हेडलाइन डाल दें, अगर कैपिटल है तो कैपिटल तो कारोबार में होता है तो कैपिटल ले लें। और कैपिटल आप कौन सा लोगे, साल के शुरू का। देखें मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ सवाल में कहाँ पर है, ठीक है। यहाँ से आप कैपिटल लें, कैपिटल की जो भी वैल्यूज़ होगी वो आप पुट कर दें यहाँ पे इक्विटीज़ के अंदर। इसके बाद आप डेट वगैरह डालें, कैपिटल लिखें, ठीक है, जो भी महीना हो साल के शुरू का वो लिख दें, ठीक है। जब कारोबार का आगाज़ होता है या नया शुरू होता है या ट्रांसफ़र होकर अगले साल में आता है, इसको आप डेट लिखें वहाँ पे या उसकी नर्क कीमत लिखें। तो यहाँ पर जो इसके रेट हैं वो जो कैपिटल है वो हमारा है एक लाख चार हज़ार छः सौ रुपये का, वो आप लिखें। इसके बाद आपने ये करना है कि net profit for the year जो हमारा मुनाफा हुआ उसको आप इसमें शामिल कर दें, क्योंकि अगर आपका मुनाफा होता है तो आपका कैपिटल, आपका सरमाया बढ़ जाता है, आपका असेट्स बढ़ जाता है, ठीक है। तो आपका जो कैपिटल बढ़ गया तीस हज़ार चार सौ रुपये, तो टोटल आपका हो गया one lakh thirty five thousand. अब हमने ये लिया कहाँ से नेट प्रॉफिट? जब तक आप income statement हल नहीं करोगे आपके पास जो है नेट प्रॉफिट नहीं आएगा। तो हमने इसके पहले हिस्से में हमने नेट प्रॉफिट निकाला, देखिए मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ। पहले हिस्से के अंदर हमने income statement के अंदर जो है हमने इसका नेट प्रॉफिट निकाला था तो वो अब हमें यहाँ काम आएगा। income statement छोड़ देते हो इम्तिहान के अंदर तो आप balance sheet भी हल नहीं कर सकते जब तक कि आप income statement नहीं करते। क्योंकि अगर आप income statement कर लोगे तो इस सूरत में आपके पास एक वैल्यू आएगी जिसे हम कहते हैं नेट इनकम। तो यहाँ पर नेट हम, चूँकि हम सवाल का पहला हिस्सा हल कर चुके हैं तो हम वहीं से इसका जो आंसर था वो ले लेंगे। तो हमारा जो आंसर था तीस हज़ार चार सौ रुपये, उसको यहाँ पर हम शामिल करेंगे तो हमारा जो टोटल कैपिटल हो जाएगा one lakh thirty five thousand हो जाएगा, ठीक है। इसमें से हम ड्राइंग यानी कि ऑफिस के अंदर से हमने जो पर्सनल यूज़ के लिए कुछ खर्चे निकाले थे ड्राइंग सामान वगैरह के लिए, तो वो जो है हम इसको लेस करेंगे तो अब हमारा जो कैपिटल ले जाएगा वो one lakh twenty three thousand का रह जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमने ले लिया, कर लिया। इसके बाद अपने क, हमें करना ये है कि करंट liabilities लेनी है। अब करंट liabilities में क्या क्या आता है, वो पेमेंट्स के जो पे करनी है, हमें अदा करनी है, ठीक है, उसको हम करंट liabilities कहते हैं। अब हमें सवाल में ढूंढना पड़ेगा हमें कौन कौन सी जो पेमेंट्स करने की रह गई है, ठीक है। तो आप सबसे पहले इसमें देखें, मैं दो दो आइटम हैं, चूँकि सवाल मैं हल कर चुका हूँ तो इसलिए मुझे याद रह गया है। तो पहला तो है अकाउंट पेएबल। तो देखें सवाल में लिखा हुआ है कि अकाउंट पेएबल हमारा सोलह हज़ार रुपये है, तो ये सोलह हज़ार आप वहाँ से ले लें। देखिए मैं हाईलाइट करके बता रहा हूँ। और दूसरा जो है एक्सपेंस पेएबल फोर थाउजेंड है, तो एक्सपेंस पेएबल जो है हमारा फोर थाउजेंड है। तो ये दरअसल है हमारा कौन सा है, सैलरीज पेएबल है। सैलरीज पेएबल को यहाँ पर एक्सपेंस पेएबल के, सैलरीज पेएबल उसे कहते हैं कि जो तनख्वाहें हमने, हमें जो देने का टाइम हो गया वो हमने अदा नहीं की, तनख्वाहें नहीं दी चार हज़ार रुपये की, तो चार हज़ार की हमें चूँकि देनी हमारी ज़िम्मेदारी है, तो पहले की जो ज़िम्मेदारी है उसमें ये ज़िम्मेदारी भी बढ़ जाएगी। तो ये ज़िम्मेदारी जो है इसको यहाँ पर एक्सपेंस पेएबल लिखा है, और इससे जो पहले की जो ज़िम्मेदारी थी अकाउंट पेएबल के नाम से, इन दोनों को जब जमा करोगे, ठीक है, जब दोनों को जमा कर दोगे तो इसका जो आंसर आएगा वो ट्वेंटी थाउजेंड आएगा। इस ट्वेंटी थाउजेंड को हम कहेंगे टोटल करंट liabilities, ठीक है। अब अब आपने करना ये है कि कैपिटल में जो है करंट liabilities को जो है वो ऐड कर देना है। तो एक लाख तेईस हज़ार जो कि हमारा कैपिटल है ड्राइंग निकालने के बाद one lakh twenty three thousand, इसमें आप ऐड कर देंगे टोटल करंट liabilities. जब आप इसको ऐड करोगे तो हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा one lakh forty three thousand, ठीक है। तो असेट्स का भी देखें one lakh forty three thousand आया था, और कैपिटल एंड liabilities का जो टोटल आया वो भी one lakh forty three thousand है। एक बात याद रहे कि balance sheet के अंदर असेट्स, टोटल करंट असेट्स और टोटल कैपिटल एंड liabilities का आंसर एक जैसा अगर ना आए तो आप समझ जाएं कि आपने सवाल जो है वो गलत हल किया है, ठीक है। तो आप जो है अगर ये सवाल को मैंने यहाँ पे कंप्लीट तो कर दिया है, लेकिन आप याद रखें कि अगर जो जो भी तालिब इल्म या स्टूडेंट जो है अगर ये सवाल अभी देख रहा है तो अगर वो चाहता है कि पूरा सवाल समझे तो इसका पहला पार्ट भी वो ज़रूर देखे। अगर वो पहला पार्ट नहीं देखेगा तो दूसरा पार्ट भी उसको समझ में शायद ना आए, ठीक है। तो ये हमारा आज financial statement की जो पहली एग्जांपल आज हमारी ख़त्म हो गई। इंशाअल्लाह मौका मिलेगा तो मैं इसकी दूसरी एग्जांपल भी बनाऊंगा। और दूसरे जो मुझे कमेंट्स भी बहुत आते हैं कि भाई आप जो है मुख्तलिफ कहते हैं कि भाई ये बनाओ वो बनाओ, अकाउंट की जो है मुख्तलिफ़ चैप्टर्स जो है दूसरे भी बनाओ, तो मैं एक एक करके बना रहा हूँ, एक साथ सारे चैप्टर बनाना मुमकिन नहीं होता। तो इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगा कि जल्द अज़ जल्द अकाउंट की दूसरी वीडियोज़ आपके सामने लाऊँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर दिया करें। सब्सक्राइब करने से ये होता है कि हमारा जो चैनल एक ग्रो करता है, आगे बढ़ता है, हमारी हौसला अफजाई होती है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस से, अकाउंटिंग की वीडियोस से फ़ायदा हो रहा है तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों से कहें। इससे ये होता है कि हमारा चैनल ज़्यादा से ज़्यादा देखा जाएगा और हम ज़्यादा मेहनत करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला मेरी कोशिश होगी अगर आप मेरी अकाउंटिंग की वीडियोस देखेंगे तो मैं और दूसरे मौज़ूआत पे जो इल्म से वाबस्ता होंगे वीडियोस भी बनाऊंगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। लेकिन याद रहे, जाते जाते फिर बता दूँ कि आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।